बिनौला खल में जो कुछ समय पहले एक सीमी दैर में कारुबार देखने को मिल रहा था अब उसमें बड़त बंती नजर आई है बिनौला खल में निचले स्तरू पर सीमी दैर में कारुबार करने के बाद अब दीरे दीरे तेजी और बढ़ रही है लेकिन कीमते बड़ी हुई क्यों ना हो अभी भी बिनौला खल में एक बड़े दैर में कारुबार दर्च किया जा रहा है हाल ही में NCDX पर बिनौला खल का नमंबर वायदा 2600 के उपर निकलता नजर आया था लेकिन उपरी स्थरों से एक मुनाफ़ा वसुरी बनी जिससे कीम्ते 2500 के दायरे में कारुबार कर रही है वहीं बजार के जानकार मोतिलाल अस्वाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजज़ा के मुताबिक बिनौला खल में एक बड़े दायरे में कारुबार दर्च किया जा रहा है जो की नीचे में 2300 से लेकर उपर में 2800 तक का हो सकता है इस बड़े दायरे में कारुबार अभी कुछ समय तक और जारी रह सकता है अमित सज़ज़ा के मुताबिक बिनौला खल में निचले स्तर उपर खरीदारी करके चला जा सकता है और 2750 से लेकर 2800 का टार्केट हासिल किया जा सकता है अमित सज़ज़ा के मुताबिक अगर कीमते 2800 के उपर निकलती है तो उपर में 3050 तक जा सकती है बिनौला खल में एक बार फिर से लंबी अबदी में अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है